पार्टिया नहीं है डाकूओं के गिरोव हैं ये हाँ मैंने इनको पार्टि कहना बंद कर दिया लुटेरों के गिरोव हैं ये पार्टि नहीं है आप और लूट में नेताजी लगे हैं उनकी पत्नी लगी है फिर उनका बेटा लगा है बेटे की भी पत्नी लगी है फिर उनका चाचा, उनका ताउ, उनका बतीजा, उनका मामा, उनका साला सभी तो लूटने में लगे हैं बताओ कौन सा खांदान है जो नहीं लूट रहा है खांदान के खांदान लूट में लगे हुए हैं यहीं देख लो आंधर प्रदेश में कल तक अंधर प्रदेश के जिन्नेताओं के पास टूटी साइकल नहीं थी भीस साल पहले आज उनकी संपत्ती हजारों करोड में काँ से आ गई लूट के आई इसलिए हर लूट खोर नेता का बेटा और बेटी उसमें घुस रहे हैं क्योंकि इससे ज़्यादा आसान काम हो और क्या मिलेगा चाय की दुकान भी चलानी पड़ती है तो महनत लगती है यहां राजनी में तो बिना महनत के लूटने को मिलता है ना कोई महनत है ना कोई मशक्कत है ना कोई टैक्स देना है और ना किसी से कोई जवाब देही है लूटो लूटो घर भरो विदेशी बैंकों के खाते भरो यह है हमारे देश में तो मैंने कहां कि अभी एक रास्ता तो यह है कि हम सब फिर से महात्मा गांदी भगत सींग उधम सींग चंदर शेकर का अवतार ग्रहन करें और इन नए काले अंग्रेजों को इस लूट की विवस्था से बाहर करें ये एक रास्ता है एक और रास्ता है दूसरा कि हम सब कुछ ना करें खामोश बैठे रहें एक दूसरा रास्ता और है खामोश बैठे रहें और कहें जो हो रहा है अच्छा हो रहा है आगे होगा और भी अच्छा होगा तुम क्यों विर्थ चिंता करते हो तुम क्या लाए थे क्या ले जाने वाले हो यह दूसरा रास्ता है हाँ और इस रास्ते पर हमको भटकाने वाले दस बीस नहीं हैं सेक्ड़ों लोग हैं रो जाते हैं और माला पकड़ा देते हैं राम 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 राधे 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 राम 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 राधे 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 बस यही करो देश तो ठीक हो जाएगा और जादा उनसे तर्क करो तो कहने लगे हैं तुम क्यों व्यर्थ चिंता करते हो तुम क्या लाए थे क्या ले जाओगे जो हो रहा है अच्छा हो रहा है देश लुट रहा है अच्छा हो रहा है बहुत बड़ी फौज खड़ी हुई है उनकी एक आप राम की कथा कहेगा दस करोड लेके जाएगा दूसरा कृष्ण की कथा कहेगा वो पंद्रे करोड लेके जाएगा और आप जैसे भोले भाले मुरख लोग डालते हैं उनके पात्रों में ले जा बाई ये बापू नहीं है डाकू है बापू नाम तो शरमाती है कहते हुए कहीं से दस करोड लूटो कहीं से बीस करोड कहीं से पच्चीस करोड और आप लोगों की मजबूरी है कि काले धनका करें क्या income tax वाले पकड़ते हैं तो ये बापूं को देते रहते हो आप क्या करें उसका और ये बापू लोग हमें सिखाते रहते हैं जो हो रहा है अच्छा हो रहा है मैंने देखा है क्या-क्या पाखंड और नौटंकी चलता है भगवान राम की कथा कहने आते और भगवान राम की जिन्दगी के वो प्रसंग कभी नहीं सुनाते जो हमें वीरता पैदा करें जो साहस पैदा करें राम की जिन्दगी में बहुत सारा हिस्सा साहस का है वीरता का है जब चौदे वर्ष के लिए बनवास चले गए राम तो हमको सुनाई जाती है राम की जो कताना उसमें कहते हैं राम ने चौदे साल एक ही काम किया हाई सीते हे सीते हाई सीते हे सीते हाई सीते ये सुनाते हैं हमको हाँ ये ही सुनाते है निकाल के कहानी में से और मैं कहता हूं कि राम को अगर हाए सीते हे सीते हाए सीते यही करना था चौदे साल तो दूसरा विवा क्यों नहीं कर लिया सेकड़ो राजा तैयार थे अपनी राजकुमरियों को राम को देने के लिए वो तो कर लेते दूसरा विवा क्योंकि हाए सीते है सीते है सीते एक स्त्री के लिए अगर वो इतने ही बिलक रहेते तड़प रहेते दूसरा विवा कर लेते तो ये सब चुप हो जाते हैं फिर बात नहीं करते हैं फिर मैं उनको रामाइन में से निकाल के दिखाता हूँ देखो राम ने हे सीते हाई सीते कहा नहीं कहा ये मुझे नहीं मालूम लेकिन 14 साल वन में रहते हुए सैकणों राक्षसों का संधार किया उनोंने मारा उनको और धर्म राज़ी की स्थापना कराई ये कहानी नहीं सुनाते क्योंकि इससे वीरता पैदा होती है तो राम का जो वीरत्व है वो नहीं सुनाएंगे आपको उनकी जो कमजोरियां है वो सुनाते हैं आपको और राम कता जब वरनन की जाती है तो मंच पे बैटके, आहा, कैसे आसू ढलल-ढलल ढासू निकलेंगे आपको भी रो लाएंगे, खुद भी रोएंगे किस बात के लिए? ओ, राम को वन कमन में इतना कश्ठ हो रहा है वन में इतनी तकलीफ हैं हो रही है तो राम की तकलीफों का वरनन कर रहे हैं, आसू आ रहे हैं, और ये सारा वरनन एर कंडिशन्ड मंच पर बैठ कर होता है, अपने को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, राम की तकलीफों का वरनन कर रहे हैं, एर कंडिशन्ड मंच चाहिए, एर कंडिशन्ड घर चाहिए रहने के ल तब राम की कथा सुनाई जाएगी, जो राम जिन्दगी भर पैदल चलते रहे, जिन्नों ने अपना रत भी छोड़ दिया था, अयोग अध्या से निकलते समय, वो राम ने जिन्दगी भर पैदल चलके काम किया, और यहाँ एर कंडिशन कारों में घूम घूम कर, है, वो उद्योग है, व्यापार है, बिना टैक्स का, और मुझे बहुत शरम है यह कहते हुए, समय आने पर प्रमान से बात करूँगा, कि राम कथा कहने वाले, ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के काम में लगे हुए, एजेंट हैं और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, और मुझे इससे भी बड़ी शरमाती है, कहते हुए, कि आप जो उनको दे रहे हैं, दान के रूप में, वो पैसा ब्याज पर उठा रहे हैं, वो दूसरे लोगों को, और आपके दिये हुए पैसे से धंदा बना रहे हैं अपना, फिर ऐसे क्रश्न की कथा कहने वाले आ जाते हैं, कहते हैं, रादे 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 और कुछ कहोई मत रादे रादे, कंस को मारा, जरासंद को मारा, शिशू पाल को मारा, अधर्मियों को मारा, ये सब थोड़े में, रादे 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 क्योंकि आपको कायर बनाना है ना निर्वीर बनाना है नपंसक बनाना है तो वीरता की कहानी क्यों सुनानी है तो चुन चुन कर ऐसी कहानियां सुनाते हैं और मैं आपको बहुत गंभीर बात कह रहा हूं कि ये सारे हमारे देश में जो पाखंडी लोग है ना राम और क्रश् के साथ मिले हुए हैं क्योंकि सरकारों ने इनको एक कान में मंत्र फूंका है तुम लोगों का ध्यान इस तरह भठकाते रहो ताकि कोई महंगाई के खिलाफ न लड़े गरीबी के खिलाफ न लड़े बेरोजगरी के खिलाफ न लड़े अत्याचार के खिलाफ न लड़े वो समझातेरो, तुम क्या लाए थे, तुम क्या ले जाओगे, क्यों विर्थ चन्ता करते हो? जो हो रहा है, अच्छा हो रहा है, आगे होगा, और भी अच्छा होगा? एक रास्ता ये है, अब दो रास्ते हैं अपने साम, एक रास्ता बगत सिंह का, उदम सिंग का, चंदर शेकर का एक रास्ता हमारे ये धर्म गुरूओं का पाखंडियों का जो राम की कथा, क्रश्न की कथा मुझे बहुत आफर आये है मैं आपको दिल का दर्द बता रहा हूँ सच में कहा रहा हूँ आपसे नाम नहीं लेता मुझे आफर आये है कि तुम कहा बेकार भटक रहे हो मेरे साथ आजाओ मैंने का बापू जी क्या होगा उसमें तो कहने लगे जितना मिलता है वो डबल हो जाएगा मैं बोलना कैसे, तो नहीं का तुमारी वानी में बहुत जोर है और मेरे पास लोगों की भीले कट्था करने का मजमा लगाने का तरीका है मैं ऐसा डमरू बजाता हूँ कि सब इकट्थे होते हैं और तुमारी वानी में जोर बहुत है मिलके लूटेंगे थोड़ा तुमारा, थोड़ा मेरा ऐसे खुले ओफर हैं मेरे पास और मैं कहता हूँ बापू जी माफ करो क्यों? कहते तुम्हें पैसे नहीं चाहिए मैंने का पैसे ही चाहिए होते तो बहुत रास्ते हैं मेरे पास यही एक बचा है पैसे ही कमाने हैं तो बहुत रास्ते हैं यह एक रास्ता थोड़ी है बहुत तरीके हैं, पैसे कमा लूँ, घर बना लूँ, बीबी बच्चे ले आओं, करोड़ पती हो जाओं, दस करोड़ पती हो जाओं, सो करोड़ पती हो जाओं, बहुत आसान काम है ये तो. थोड़ी चाला की हो तो सैकणों करोड बनाना बिलकुल मुश्किल नहीं है इस देश में फिर अंत में तो वही होगा ना सैकणों करोड हो गए एक दिन डाइबिटीज होगी एक दिन अर्थराइबिटीज होगा एक दिन अरट अटेक आएगा में मरने ही वाला हूँ तो मरना तो है ही वहाँ भी शायद जल्दी मरू क्योंकि जब शरीर में तामस वरती आती है ना तो जल्दी मरता है आदमी जब तक सात्विक रहता है तब तक थोड़ा दम रहता है तो तामस वरती आईगी मरना मुझे वहां भी है तो क्यों ना इस रास्ते पे चल के मरू जहां सात्युक वरती भी है मरना है तो पक्काई है जिन्दा तो कोई रहेगा नहीं तो भगत सिंग का रास्ता क्या बुरा उदम सिंग का रास्ता क्या बुरा चंदरशेगर का रास्ता क्या बुरा कुछ करके मरो न मरेंगे ये सब भी सादू संद पाखंडी राम की कता सुनाते सुनाते हरटेटेक आएगा मरेंगे वो भी डाइबिटी सब को हो रखी है मैंने देखा है नजदीक से जाके सब इंसूलिन लगाते हैं खाते हैं गोलियां अपनी डाइबिटीस नहीं मिटा पाते हैं दूसरों को उबदेश देते फिरते हैं ब्लड प्रेशर सबको बढ़ा हुआ है क्योंकि ये जो काला धन है ना इसका हिसाब किताब करने में बीपी ही बढ़ने वाला है सब बीपी की गोलियां खाते हैं सब डाइबिटीस के लिए शिकार है तो दूसरों को उबदेश देंगे तो मैं भी लग जाओं वो एक रास्ता है बगत सिंग, उदम सिंग, चंदर शेकर का भी है मौत तो दोनों में ही आने वाली है बस अंतर इतना है एक मौत ऐसी आएगी जिसको देश और समाज जिंदगी भर याद रखेगा और एक मौत ऐसी आएगी कोई पूछेगा ने तो हमने तो चुन लिया है दूसरा रास्ता बगत सिंग वाला, उदम सिंग वाला और तै कर लिया है कि जैसे बगत सिंग, उदम सिंग, चंदर शेकर ने गोरे अंग्रेजों को बगाया वैसे ही हम आज के इन काले अंग्रेजों को